नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। देवगुरु बृहस्पति आज राशि परिवर्तन कर रहे हैं। वैदिक ज्योतिष शास्त्र में गुरु ग्रह का राशि परिवर्तन बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। बृहस्पति कुंभ राशि में आज गोचर करने वाले हैं। कुंभ राशि पर शनि का स्वामित्व माना गया है, जबकि मकर राशि में विराजमान देवगुरु शनि के स्वामित्व वाली ही दूसरी राशि है। गुरु करीब 12 साल बाद कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। ये किसी एक राशि में तेरह महीनों के लिए रहते हैं। गुरु और शनि दोनों ही सम का भाव रखते हैं। गुरु और शनि में किसी भी तरह का कोई शत्रुता का भाव नहीं होता। गुरु 20 नवंबर को अपनी नीच राशि से निकलकर कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। गुरु का कुंभ राशि में जाने के कारण कई महीनों से मकर राशि में गुरु और शनि की जो युति बनी हुई थी वो खत्म हो जाएगी। एक राशि में तेरह माह रहने वाले बृहस्पति की उच्च राशि के अलावा दो, पाँच, नौ, बारहवें भाव में होई गोचर करे तो शुभ फल देता है। गुरु कर्क में उच्च, मकर में नीच का होता है, अर्थात चौथी राशि में उच्च और दसवीं राशि में नीच का होता है। इस तरह चौथे भाव में उच्च और दसवें भाव में नीच का होता है। गोचर अनुसार मेष, सिंह, वृश्चिक, धनु और मकर राशि वालों को ज़्यादा फायदा होगा। अब जानिए विस्तार से। मेष राशि के लिए बृहस्पति का कुंभ में गोचर ग्यारहवें घर में हो रहा है। ये अच्छा समय है, समृद्धि लाएगा। व्यापारी है तो लाभ के योग है, नौकरी पेशा में है तो पदोन्नति होगी और विवाह नहीं हुआ है तो विवाह के योग बन रहे हैं, घर खरीदने या समृद्धि के योग बन रहे हैं। सिंह, बृहस्पति आपके राशि के सप्तम भाव में गोचर कर रहा है। यह भाव जीवन साथी और साझेदारी का घर है। इसका मतलब है कि दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ आएगी। यदि कोई साझेदारी का व्यापार कर रहे हैं तो उसमें लाभ मिलेगा। आर्थिक रूप से यह समय आपके लिए ठीक रहेगा। नौकरी पेशा लोगों को अभी जहां है वहीं पर बने रहने की जरूरत है, उतार चढ़ाव रहेगा। वृश्चिक राशि, बृहस्पति आपके राशि के चतुर्थ भाव में गोचर करेगा। यह सुख और माता का भाव है, अर्थात सुख और सुविधाओं का विस्तार होगा। वाहन सुख मिलेगा। आर्थिक रूप से आप मजबूत होंगे। आपको फालतू के खर्चों पर नियंत्रण रखना होगा। किसी से वाद विवाद होने की संभावना है। सेहत खराब हो सकती है। बच्चों पर विशेष ध्यान रखें, यानी उनकी सेहत और उनकी सुरक्षा का ध्यान रखें। धनु, बृहस्पति आपके राशि के तीसरे घर में गोचर करेगा। यह गोचर आपके लिए बहुत भाग्यशाली रहेगा। आपको और भी पराक्रम दिखाने की जरूरत है। विवाह यात्रा के योग बन रहे हैं। बेरोजगार हैं तो नौकरी मिलेगी। आपके लिए ज़रूरी है कि आलस्य छोड़ करके अपने सपने के पीछे भागना प्रारंभ कर दे, क्योंकि यह समय आपके लिए अनुकूल है। मकर, बृहस्पति आपकी राशि के दूसरे घर में गोचर करेगा। करियर बनाने के लिए अच्छा समय है। नौकरी पेशा और व्यापारी वर्ग कोई जोखिम ना उठाए। हालांकि आपको इस गोचर का भरपूर लाभ मिलेगा। परिवार में सुख और समृद्धि बढ़ेगी। आर्थिक रूप से अच्छा समय है, लेकिन यदि कोई निवेश कर रहे हैं तो सोच समझ कर करें। बाकी राशियों पर सामान्य प्रभाव रहेगा। ये विशेष रूप से पांच राशियों के लिए काफ़ी इसका असर पड़ रहा है। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।